हलो दोस्तों कैसे हैं आप अक्सर में आपके सामने नही नहीं जानकारी लाता रहता हूँ पहली बार हमारे मद्धे प्रजिशनी में सक्चों की बढ़ती और इसे रिलिटेड बुक्स मैंने अपने फेस्बुक पेज एड़दा रेट है तो लुकुमा सरमा09 पर पोश्ट कर दी है यहाँ पर सेर की इमेजन की लिंक पोश्ट ही है वर्ग तीन की बुक्स सीटेड की बुक्स MPPSC वो सपलता कि बहुत करीब आपको ले जाती है दोस्तों आज का जो वीडियो है आपके लिए खास है और आप जो सवाल पूछते हो बर्ग एक और बर्दो की काउंसलिंग के लेकर वही मैं आज वीडियो में लेकर आया हूँ तो सबसे पहले मैं वो कॉशन पढ़ देता हूँ जिससे कि आपको मैं रिपलाई दे सकूँ पहला कॉशन है कि क्या दज जनवरी तक को काउंसलिंग सुरू हो जाएगी तो दज जनवरी को सिर्फ आपके काउंसलिंग के संबंद में ओफिसली लेटर जारी होगा जिसे हम बिग्यप्ति, नोटेस और बिग्यापन के नाम से जानते हैं दोस्तों ठीक है तो सिर्फ ये आपको पता चल जाएगा कि आपके काउंसलिंग कब से स्टार्ट होगी उस नोटेस से वो ओफिसली नोटेस कहला आएगा दोस्तों सेकर्ड यह है क्या यह संयुक्त काउंसलिं है यह संयुक्त काउंसलिंग है कि नहीं है जनजाती विवाकी और मद्प्रदेस हिक्चा विवाकी यह भी आपको नोटपेस से ही मालूम पड़ेगा क्योंकि अभी दोनों के पोर्टल तो बना दी गए एमपी एजूकेसन डिपार्टमें लेकिन यह संयुक्त काउंसलिंग होगी कि अलग-अलग काउंसलिंग होगी इसका भी पता आपको नोटपेसन से ही चलेगा इसके इलावा बिग्यप्ती से क्या-क्या पता चलेगा वहसे बाइबेनों को जो आपकी आगामी काउंसलिंग होनी है उससे सम्मंदित आपको portal नहीं मिर रहा है बहुत से बाईवेन कहते हैं तो मैं step by step बताऊंगा कि चाहे आप smart phone से type करें, चाहे आप laptop से type करें, चाहे computer से type करें आप वो portal तक कैसे पहुंच सकते हैं और साथ में उसमें जो counseling के निर्देश दिये गए हैं यानि कि आपके जन्जाती भवाग की चरण अलग-अलग हैं, उनकी counseling की पिर किरिया अलग करती गई है कि उनके कौन-कौन से चरण होंगे और आपके education department के कौन-कौन से चरण होंगे, उसके चरण अलग-अलग हैं तो दौनों के आप difference भी पता कर दोस्तों कि जो आपकी बिग्यापती जारी होगी दज जन्वरी को उससे आपको क्या-क्या पता चल जाएगा, ठीक है? तो इसमें आपके पूरे नियम आ जाएंगे, जैसे कि आपको 30 December को जो आपके बिग्यापत जारी हुआ था, देने के बाहस करो बहुत से नियूज पेपर में भी जारी हुआ था, उसमें साप-साप लिखा था, उसके आधार पर आपको क्या पता चलेगा 10 जन्वरी को वो मैं आपको बता रहा हूँ, नियम आपको पूरे नियम पता चल जाएंगे कि जो आपकी काउंसलिंग हो रही है उसके नियम क्या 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 है निर्देश मालूम छल जाएंगे कि इसकी निर्देश क्या क्या है इसमें आपको कौन-कौन से निर्देशों का पालन करना पूरी पिर कीरिया पता चल जाएगी जैसे कि आपके MP Education Department के कौन कौन से चरण है जो आपको follow करने है और जन्जाती विवाग की counselling हो रही है यदि सहीयुक्त होती है तो उसकी भी चरण लखे जाएंगी और यदि अलग से होती है तो फिर अलग से भी उसके बता दिये जाएगा तो वो सब आपको मालूम चल जाएगा आपके notification से कि यह सहीयुक्त counselling है कि अलग-अलग है इसके इलावा रिक्तियां रिक्तियां means आपकी कितनी पोष्टे हैं ये भी आपको मालूम चल जाएगा आपकी कितनी पोष्टों पर भढ़ती हो रही है इस समस्त विबरन जो होगा वो आपका बिस्तिरित रूप में होगा जो आपका news paper में जो विग्यापन जारी हुआ है वो short form में था और ये बिस्तिरित में होगा जिसमें कि पूरी जानकारी बताई जाएगी अब मैं आपको ये बता देता हूँ दोस्तों कि हमारे MP education department का भी software बन चुका है और जन जाती भवाग का भी software बन चुका है आपके MP online portal पर ठीक है दोस्तों तो उस पर आप जाकर देखेंगे तो आपका जो MP education की जो चरण है जो पहले बताए गए थे कि पहले आपको verification कर रहा है आपके जो भी document है किसी भी जिले में जाकर आपको online आविदन करने के बाद जो पिरकिरिया है verification की पिरकिरिया है वो सब पहले कराना है आपको है न और जन जाती भवाग में major बदलाब क्या है कि उन में क्या है कि पहले आपको आविदन करना है आपको online profile बनानी है और उसके जो चौथा चरण है यानि कि आपकी चायन सूची जारी होगी और जिज जिले में आपका चायनित हो जाओगी उसी जिले में आपको document verification कराना है यह किसका होगी है जन जाती भवाग का यानि कि दोनों की न्यूजन की पिरकिरिया है वो अब change हो चुकी है MP education की जो counseling का portal है उसमें अलग न्यूजन पिरकिरिया दी गई है और जन जाती भवाग के जो counseling का portal है उसमें अलग न्यूजन की पिरकिरिया दी गई है या MP education portal में जो आपकी counseling होगी बर गेक और बर दोगी उसमें आपके first और second step में ही जिले में आपका selection हो गया उस जिले में जाकर आपको document verification कराना है तो दोनों में सबसे बड़ा बदलाब तो यह है अब इस पर आप कैसे पहुँच सकते हो कौन-कौन सी चरण है चाहे हम MP education department की बात करें और चाहे जन जाती भवाग की बात करें उसके बारे में मैं अब बिस्तार से बताने वाला हूँ तो आगे का वीडियो बिल्कुल step by step ध्यान से देखें जिससे कि आप भी उन नियमों को स्वयम जाकर पढ़ सकें दोस्तों तो चले हम यह जानने की कोसिस करते हैं कि MP Education Department और जन जाती भवाग में क्या मेजर बदलाब हुए है और कैसे आप उन नियमों को पढ़ सकते हैं तो दोस्तों भुस्ते भाई बैनों के मन में यह confusion था कि MP Online Limited पर हमारा जो सिक्चा बढ़ती नियोजन यानि की सिक्चा बढ़ती थी पात्यता परिक्चा की कांसलिंग होनी है और जन जाती भवाग की कांसलिंग होनी है उसका पोर्टल कहां बनाए जबकि ये दोनों पोर्टल संयुक तो बना दिये गए लेकिन बहुत से भाई बैनों को नहीं मिला है तो आज की जो बीडियो का उद्देश है वो यही है कि एक तो आपको सिक्चा बढ़ती से बने उस पोर्टल की जानकारी मिल जाए साथ में जो MP Education Department की बढ़ती हो रही है जो उसकी कांसलिंग होगी उसकी चरण कौन-कौन से है उनकी भी आपको पता चल जाए इसके बाद जो जन्जाती विवाक की भठती हो रही है यानि कि जो कांसलिंग होगी उसकी भी चरण के आप पता चल जाए कि उसकी भी क्या प्रकिरिया है दोनों की portal साथ में बनाए गए हैं लेकिन इनकी संयुक्त counseling होगी की अलग-अलग counseling होगी ये हमें notification से ही पता चलेगा तो इन सारी जानकारियों को आज आपको answer मिल जाएगा सबसे पहले आप चाहिए laptop पर type करें, computer पर type करें या अपने mobile phone पर type करें आपको type करना होगा MP online और type करते हूं दोस्तों और जैसे ही आप MP online type करते हैं तो ये आपके सामने website आती यानि MP on line limited अब इस पर आपको click करना है दोस्तों और जैसे ही आप इस पर click करते हैं दोस्तों तो आप देखेंगे कि MP on line limited की ये website आपके सामने खुल जाती है दोस्तों और जैसी ये खुलती है तो आपको इसमें तीन चार option उपर दिखते हैं जैसे कि हमारे बारे में जिसमें बहुत सारे option हैं एक नागरिक सेवाएं तो नागरिक सेवाओं के अंतरगत भी बहुत सारे option है अधिकरेट कि उसके इसके अंतरगत भी बहुत सारे option है लेकिन हमें हमारे MP online हमारे बारे में नहीं जाना उसके बगल में नागरिक सेवाओं पर जाना है इसमें आप देखेंगे अपना CAC, आरक्षण, आवेदन, ई-बिग्यापन, online, बट्ति, counseling और भी नीचे option दिये गए हैं हमें जाना है counseling पर और जैसे हम counseling पर दोस्तों click करते हैं तो MP online की जो counseling से सम्मंदित portal है यानि की जो हम folder है वो उस खुल जाता है इसमें बहुत सारी counseling हम अक्सर की जाती हैं जिसके option आप देख रहा हैं सबसे नीचे आपको जो दिया गया है option वो है सिक्चक नियोजन counseling यानि की सिक्चक पातरता परिक्चा है न तो सिक्चक नियोजन counseling पर ही आपको click करना है जैसी इस पर click करेंगे दोस्तों तो ऐसा आपके सामने एक और folder खुल जाएगा यानि एक और website open हो जाएगी जिसमें आपको लोग शुक्चन संचाले मद्देपिर्दिस डिपी आई लिखा हुआ है पास में लिखा है आदिम जाती कल्यान बवाक मद्देपिर्दिस तो ये दोनों की फोल्डर इसमें बनाए गए है क्योंकि दोनों की counseling होनी है अब ये साथ में होगी कि अलग अलग होगी ये हमें notification जो हमारा बिग्यपती जारी होगी तभी पता चल सकेगा दोस्तों लेकिन जैसे हम click करते हैं पहले हम सबसे पहले कहां चलेंगे अपने मद्देपिर्देश सिक्चा बढ़ती पर है न तो मद्देपिर्देश जो लोग सिक्चन संचल है मद्देपिर्देश है DPI उसके अंतरगत आप देखोगे कि आपको तीन folder मिल जाते हैं दोस्तों और य यानि कि उच्च माद्मिक सिक्चक, हाई स्कूल इबं हाई सिकेंड़ी, माद्मिक सिक्चक और प्रात्मिक सिक्चक ये तीनों तो अभी आपकी बर्गेक और बर्दों की counseling होनी है उससे सम्मंदित यहां पर नियम भी दिये गए यानि कि इसकूल सिक्चक भवाग के दायत क्या क्या है वो भी इसमें दिया गया है और इसके नीचे आपके दिये गया है चरण कि कौन-कौन से आपके चरण है यानि कि आपकी नियोजन की प्रकिरिया क्या क्या है दोस्तों तो यह दिया गया है अब इसमें जो पहला चरण लिखा हुआ यानि कि पहला इसमें लिखा पात्रता परिक्चा अहद्दारी आवेदक रिक्त पदोपा नियूजन के लिए पिर्देश के किसी भी जिले में प्रमान पत्रों का पंजिया कर सत्यापन करा सकती है ना तो जिले के किसी भी विवाग किसी भी जिले में जाकर आप अपने सत्यापन करा सकती है दूसरा जो द पोष्ट ग्रेजिश रियूशन किया है फिर इसके बाद आती है अपकोय स्ख्चिंप्रिष्चण योग गता अनुबव पर्माण पत्र है फिर चाहिए। चाहिए आपको आयू संबंदी छूट से संबंदित प्रमान पत्रों का सत्यापन जिला इस्तर पर कलेक्टर द्वारा प्राधिकरत अधिकारी करमचारियों के द्वारा करने के उप्रांथ अभ्यारतियों को MP online के पोटल से रेप्रेंस नंबर दिया जाएगा ठीक है ये इसक करने के उप्रांथ आविदकों को निवक्ति करता अधिकारी को online आविदन MP online के पोटल से करना होगा आविदक एक से अधिक निवक्ति करता प्राधिकर के अधिन रिक्त पदों के लिए बिकल्प का चायन कर सकेगा तो ये हमारी मद्दपिर्दे सिक्चा भठती जो है उसक नियम हो गया है उसके चरण होगा है नियोजन की पिर्किरिया और इसमें उपर दिया गया है जैसे कि आपका उच्च मादमिक सिक्चा तो इस पर जैसे ही आप किलिक करेंगे चूंकि अभी ये बंद है कमिंग सून लिखा है क्योंकि दस तारीक को हमारा जो बिग्यापन ज किरिया है वो भी पूरी मिल जाएगी अब हम बात करते हैं आपके जो है आदेम जाती कल्यान भवाग मद्द पिर्दिस है ना जो जन जाती भवाग की भी आपकी भड़ती हो रही है तो उससे संबंदे में भी इसमें एक पोटल बना हुआ अब हम इस पर किलिक करते हैं दो बो भी यहां पर लिखी हुए है और आदेम जाती कल्यान भवाग की नियोजन की पिर्किरिया क्या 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 है वो भी इसमें दर्स आया गया है दोस्तों है ना तो नियोजन की पिर्किरिया है वो आप देखें इसमें लिखाए नियोजन की पिर्किरिया अब हम कहां पर आ गए थे और बाद में परिक्चा बना दी गई थी पहले एंपी एजुकेशन डेपार्टमेंट की परिक्चा थी ठीक है अब इसमें आप देख रहे हैं पंजियन कराना है पहले फिर आवेदक को रॉल नंबर ठीक है और रॉल नंबर के बाद जनम ते थी एवं पंजिकरित मो प्रविष्टी करना होगा यानि कि नवीन क्योंकि इस पर आपकी प्रविष्टी पहले से नहीं है जो हमारे आदेम जाती कल्यान भवाग है न अब इसमें आंगे तीसरा चरण कौन सा 24 फिलिंग आवेदक MP online के माद्दम से बशेवार जिलेवार इसकूल की प्राइक्त में तक क्रम दर्च का सुल्क भुक्तान करने पर 24 लौक हो जाएगा 24 में संसोदन 24 फिलिंग की अंतिम्तिती तक की जा सकेगी और फिर लाश्ट में आएगा चाइन सूची का पिर्दसन पांचमें नंबर पे है अवी लेक सत्यापन है ना एवं रिपोर्टिंग जिला साइक आ आपका चाइन हो गया है उसी जिले में आप कर पाएंगे और ये मैं आदिम जाती कल्यान भवाक की अंतरगज्यों कांसलिंग होगी उसकी बात कर रहा हूं फिर आगे देखें अभी लेकों की सत्यापन उपरांती चाइनित आवेदकों को द्वारा रिपोर्टिंग की पाएगी तो ऐसे इन दोनों की नियोजन पिरकीरिया जो है दोस्तों बो अलग अलग बना दी गए है जो नियोजन की पिरकीरिया मैं आपको बताइई है ये है हमारे जो की आदिम जाती कल्यान भवाक मद्देप्रदेश है उसके अंतरगज्ट और ये आपके आदिम जाती कल्यान भवा के दायत में लिखे हैं और इसकी नियोजन की पिरकिरिया लिखी हुई है जिसे आप स्वायम जाकर पढ़ सकते हैं ठीक है अब इसमें हम जैसी पीछे चलते हैं तो दौनों ही हमारे सामने आ जाते हैं और हम लोग शिक्चन संचाला है जो की MP Education Department की तरफ से है उस नियोजन पिरकिरिया है जो तरीका है वो इसमें अब बता दिया गया है तो यह आपको MP Online पर मिल जाएगा दोस्तों है न पूरा की पूरा जो पोर्टल है वो बना हुआ है लोग शिक्चन संचाला है मद्यपिर्देश DPI एन की हमारा MP Education बो पोर्टल की जो आपकी counseling होनी है और आदिम जाती कल्यान भिवाग मद्यपिर्देश जो की हमारी जंजाती भिवाग की होनी है तो यह दोनों की counseling का यह पोर्टल है जो की सईयुक्त है अब यह सईयुक्त counseling होगी की अलग-अलग counseling होगी यह हमें notification से ही पता चलेगा ठीक है दोस्तों तो यह एक समझ गया होंगी कि दोनों की जो निवजन की पिरक्रिया है उत्मे मूल भूत अंतर है अब यह साथ में आपके counseling होगी कि अलग-अलग counseling होगी यह आपकी जब notification जारी होगा उससे हमें पता चलेगा तो यह वीडियो ऐसा ही था आपको अच्छा लगे तो like करें, share करें और ज झाल साथ में आपके जारी होगी कि अबस्तों